मित्रों, हिटलर को लेकर के जो रोचक तथ्यों की एक सीरीज है उसके क्रम में मैं आपका स्वागत करता हूं नेक्स्ट वीडियो में। आज हम चर्चा करने चल रहे हैं एडोल्फ हिटलर। एडोल्फ हिटलर को हिटलर टाइटल कैसे मिला, क्या आप जानते हैं? हिटलर उसका पूरा नाम नहीं था, उसका केवल नाम था एडोल्फ। हिटलर उसका सरनेम था, और वो सरनेम कैसे मिला और हिटलर इतना क्रूर क्यों हुआ, इन दो एस्पेक्ट को हम एनालाइज करेंगे। एडोल्फ हिटलर जो Nazi Party का एक तानाशाह शासक, जिसने कि Germany पर शासन करके Germany के शक्ति को विस्तार ही नहीं किया, बल्कि दुनिया को विश्व युद्ध के लिए एक ऐसे तबाही पर लाकर खड़ा कर दिया जहां भयानक विनाश हुआ। एडोल्फ हिटलर के बारे में जरा हम पहले से पढ़ें, जिससे कि इसका जन्म कब हुआ, इसकी जो पैतृक शाखा थी वो कैसी थी, कैसे इसको हिटलर का टाइटल मिला, उसको देखिए। हिटलर का जन्म 20 अप्रैल 1889 को साढ़े छः बजे सायंकाल में ब्रूनो या ब्रानाउ एन इन, ये गांव का नाम है, इस गांव में हुआ था। कुछ स्थानों पर मिलता है कि ऑस्ट्रिया के बान में इसका जन्म हुआ था। गांव का पूरा नाम है ब्रानाउ एम एन, ये उसके गांव का नाम था। शाम को साढ़े छः बजे इसका जन्म हुआ था। इसके पिता का नाम था एलोइस स्किल ग्रूबर। इसके पिता थे Alois Schicklgruber, Alois Schicklgruber, ये इसके पिता का नाम था। अब यहीं से कहानी चालू होती है कि कैसे हिटलर को हिटलर का टाइटल मिला। एलोइस सिकिल ग्रूबर जो इसके पिता थे वो एक अविवाहित मां से उत्पन्न हुए थे। वो एक ऐसी मां से उत्पन्न थे जिसका विवाह नहीं हुआ था, और एलोइस की मां थी मारिया एना। इस मां से एलोइस का जन्म हुआ था। बाद में मारिया एना ने एक ऐसे व्यक्ति से शादी की जिसके की वंश का नाम था हाइडलर। मारिया एना का विवाह हुआ और उस व्यक्ति का जो वंश का नाम था, जैसे अपने यहाँ गोत्र होते हैं, ऐसे इसके वंश का नाम था हाइडलर। बाद में पिता एलोइस सिकल ग्रूबर, जो एक प्रकार से देखा जाए तो नाजायज संतान थे, उसको भी उस परिवार में आश्रय मिल गया और उसको उस परिवार का टाइटल भी मिल गया। और 1876 में एलोइस स्किल ग्रूबर को हाइडलर का जो वंश नाम भी मिल गया। एलोइस स्किल ग्रूबर अब हाइडलर परिवार के सदस्य के रूप में जाने जाने लगे। लेकिन गलती से हाइडलर के जगह पर उनके नाम के साथ हिटलर लिख गया। इस तरह एलोइस सिकल ग्रूबर के नाम के साथ साथ हिटलर टाइटल जुड़ गया और वही हिटलर टाइटल एडोल्फ के साथ आया। एडोल्फ उसका पूरा नाम था, एडी उसका निकनेम था, बाद में पिता के सरनेम हिटलर के साथ उसको एडोल्फ हिटलर के नाम से जाना गया। तो मित्रों, इस तरह एलोइस सिकल ग्रोबर एलोइस हिटलर हो गए। आगे चल करके जब एलोइस बड़े हुए तो इनका विवाह इनकी चचेरी बहन के साथ ही हो गया, जिसका की नाम था क्लारा नी पोलजल। क्लारा नी पोलजल ये और एलोइस हिटलर दोनों का विवाह हो गया। इस दंपत्ति से हिटलर का जन्म हुआ और हिटलर अपने माता-पिता की चौथी संतान थे। चौथी संतान। हिटलर का एक भाई था जिसका नाम था एडमंड और बहन पोला। भाई एडमंड, बहन पोला। हिटलर का एक चाचा भी था जिसका नाम था हाउलर। इसके चाचा का नाम था हाउलर। इस चाचा के दो बच्चे थे, बेटा इसका जो हिटलर का कजिन ब्रदर था उसका नाम था एलोइस जूनियर, और हिटलर के चाचा की जो बेटी थी उसका नाम था एंजेला।
ये इसके परिवार का इतिहास है। तो एक चीज तो आपको क्लियर हो गई कि हिटलर को हिटलर टाइटल कैसे मिला। पिता एलोइस सिकलग्रूबर के नाम के साथ रिकॉर्ड में वो गलती से दर्ज हो गया और इस प्रकार वो हिटलर सरनेम इनके साथ जुड़ गया। अब हम बात करते हैं कि हिटलर इतना क्रूर कैसे हो गया। देखिए, बच्चे के ऊपर परिवार के वातावरण, स्कूल में शिक्षक का प्रभाव, आसपास के वातावरण, इन परिस्थितियों का बड़ा बाल मन पर प्रभाव पड़ता है। जब हिटलर छोटा ही था तो उसके पिता एलोइस हिटलर, जो सीमा शुल्क विभाग में अधिकारी थे, वो बड़े जिद्दी और गुस्सैल किस्म के व्यक्ति थे। ये नौकरी करते थे सीमा शुल्क विभाग में और बहुत जिद्दी किस्म के, बहुत कठोर इंसान थे। तो परिवार का वातावरण बहुत अनुशासित, बहुत कठोर था। बात बात पर बच्चों को पीटते थे। यहाँ तक कि इनकी पिटाई की वजह से, इनके बच्चों के ऊपर किए जाने वाले अत्याचार की वजह से जो इनका चचेरा भाई था हिटलर का, एलोइस जूनियर, वो घर से भाग गया। परिवार के प्रति उनका नजरिया बहुत ही सख्त था। हिटलर के भाई एडमंड, इसकी मृत्यु हो गई। अपने भाई की मृत्यु जो केवल छह वर्ष का था, जब उसकी हो मृत्यु हो गई तो उससे हिटलर बहुत व्यथित हो गया। हिटलर के घर के पास ही उसको शमशान में दफनाया गया। वो कहते हैं कि हिटलर अपने भाई की मृत्यु से इतना दुखी था कि वो जाता था शमशान की दीवार पर बैठ करके घंटों उसके कब्र को देखता रहता था। वो परिवार में अकेला हो गया। पिता का अत्याचार, घर में इस प्रकार का वातावरण, मानसिक अवसाद, इसकी वजह से हिटलर का बालमन शुरू से रिश्ते नातों से, परिवार से दूर होता चला गया। और इस प्रकार हिटलर के अंदर एक बचपन में ही कुंठा उसके मन में जन्म लेने लगी। इसके पिता एलोइस हिटलर जब रिटायर्ड हुए तो रिटायर्ड होने के बाद हिटलर का परिवार ऑस्ट्रिया के लंबाख शहर में सेटल्ड हो गया और हिटलर की शिक्षा दीक्षा जो प्रारंभिक शिक्षा थी वहीं सेंट बेनेडिक्ट चर्च का एक स्कूल था लिज नामक स्थान पर, वहाँ चालू हुई। तो हिटलर की प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभ हो गई ऑस्ट्रिया के लंबाख शहर में। और हिटलर के पिता का शासन तो बहुत सख्त था ही। हिटलर के पिता चाहते थे कि उसका बेटा तकनीकी शिक्षा प्राप्त करके इंजीनियर बने, लेकिन हिटलर को कुछ अलग ही धुन थी। हिटलर को चित्रकारी का बहुत शौक था और चर्च के पास का स्कूल, उसका वातावरण, उसके ऊपर जो प्रभाव पड़ा, उससे हिटलर पादरी बनने की इच्छा रखने लगा। हिटलर पादरी बनना चाहता था। उसके जो शौक थे वो चरवाहे या युद्ध के खेल ये खेलना चाहता था, पादरी बनना चाहता था, जबकि पिता इसको इंजीनियर बनाना चाहते थे। पिता के जिद्दीपन का, परिवार के वातावरण का प्रभाव हिटलर पर पड़ता चला गया और हिटलर का बालमन विद्रोही होता चला गया। संयोग देखिए कि हिटलर अभी केवल तेरह वर्ष का था। इस बीच 1903 में उसके पिता की मृत्यु हो गई। केवल तेरह वर्ष का हिटलर, तेरह वर्ष की आयु में हिटलर के सर से उसके पिता का साया उठ गया। अब हिटलर को और भी परेशानियाँ आ गई। केवल माँ का सहारा रह गया। माँ क्लारा नी पोलजल अब अकेली हो गई और साथ ही साथ परिवार की जो जिम्मेदारियाँ थी वो हिटलर और हिटलर की माँ पर बढ़ गई। क्लारा नी पोलजल को भी कैंसर हो गया और 1907 में केवल सैंतालीस वर्ष की थी वो, माँ का भी निधन हो गया। हिटलर के ऊपर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। हिटलर की जो उम्र थी अभी केवल सत्रह वर्ष की थी और सत्रह वर्ष की अवस्था में उसके सर के ऊपर ना पिता का साया रह गया ना माँ का। ऐसी स्थिति में हिटलर को वियना जाना पड़ा। लंबाक शहर से वो चलाया वियना और वियना में रह करके उसने शिक्षा प्राप्त करके सर्विस करने के लिए कोशिश करने लगा। उसको चित्रकारी का शौक था, पोस्ट कार्ड पर चित्र बना बना करके बेचने लगा। कई बार कमाई पर्याप्त नहीं होती थी तो भूख, गरीबी, इस सब का भी सामना करना पड़ा। हिटलर जब पढ़ रहा था उस समय उसके बाल मन के ऊपर जो प्रभाव पड़ा वो भी हिटलर को कहीं ना कहीं क्रूर बनाने के लिए कुछ हद तक उत्तरदायी थे। भूख, गरीबी, कुंठा, अवसाद, इसके साथ साथ जो हिटलर का शैक्षिक वातावरण था उसने हिटलर के बाल मन को प्रभावित किया। वो कैसे? जब हिटलर विद्यार्थी था तो इसको किताबों को पढ़ने का बड़ा शौक था और ऐसे में इसको उपन्यास पढ़ने का शौक लग गया। एक लेखक थे जेम्स Fenimore Cooper. James Fenimore Cooper के उपन्यास को पढ़ने का इसको ऐसा चस्का लगा कि इसने जेम्स फेनिमोर कूपर के लिखे हुए सभी उपन्यासों को पढ़ डाला। लगभग सत्तर उपन्यास उन्होंने लिखे थे, हिटलर ने सभी उपन्यासों को पढ़ लिया। अच्छा उसका कारण क्या था? जेम्स फेनिमोर कूपर के उपन्यास का जो एक नायक था, जो कि एक काल्पनिक नायक था, उसका नाम था old Shatterhand. Old Shatterhand ये एक ऐसा नायक था जो अमेरिका के मूल निवासियों को हर युद्ध में पराजित करता था। तो ये हिटलर का हीरो बन गया। मैंने बताया कि हिटलर को चरवाहे का खेल, युद्ध के खेल, चित्रकारी करना, ये उसके हॉबीज थी, ये उसको बहुत प्रिय थी। तो ओल्ड सेटर हैंड उसका एक ऐसा नायक बना जो अमेरिकी मूल निवासियों को हर युद्ध में पराजित करता था और इस वजह से उसने उसके सारे उपन्यास पढ़ लिए। तो मूल निवासियों को पराजित करने वाला वो ओल्ड सेटर हेड जो नायक था, उसके दिलो दिमाग पर छा गया। उस जैसा बहादुर, उस जैसे वीर, उस जैसा पराक्रमशाली वो बनना चाहता था। बाल मन के ऊपर उसकी एक अमिट छाप पड़ गई। इसके अतिरिक्त अठारह सत्तर इकहत्तर में Germany और फ्रांस के बीच युद्ध हुआ था और उस युद्ध की कहानी को सचित्र रूप से छापा गया था। उस सचित्र पुस्तक को पढ़ने से बालक हिटलर के मन के ऊपर भी एक अमिट प्रभाव पड़ा। तो युद्ध की कहानियों को उसने विजुलाइज कर लिया और उस पुस्तक के प्रभाव से भी हिटलर के अंदर उस कठोरता, उस पराक्रमशीलता का जन्म हुआ जो आगे चलकर के हिटलर के व्यक्तित्व में नजर आई। और दो बड़ी चीजें जिसने कि हिटलर के व्यक्तित्व को एक अलग रूप दे दिया। मैंने बतलाया कि कहीं ना कहीं व्यक्ति अपने शिक्षक से बहुत ज्यादा प्रभावित होता है। हिटलर का जो एक इतिहास का अध्यापक था उसका नाम था लियोपोल्ड पोप्स। लियोपोल्ड पोप्स ये जब कक्षा में पढ़ाता था तो इसने Germany के ऑटोबान बिस्मार्क, फ्रेडरिक महान, इनकी जो गाथाएं, इनके जो आख्यान उसने कक्षा में सुनाए, उसने हिटलर को इतना ज़्यादा प्रभावित किया कि हिटलर बिस्मार्क जैसा, फ्रेडरिक महान जैसा बनने का सपना देखने लगा। तो अपने शिक्षक लियोपोल्ड बॉब्स के शिक्षण से प्रभावित होकर के इसने उन चरित्रों को अपने अंदर जिंदा करने की कोशिश की जैसे बिस्मार्क था या फ्रेडरिक महान थे।
एक ओपेरा का संचालन करने वाला German संगीतकार Richard Wagner Richard Wagner Richard Wagner जब अपने ओपेरा में इन वीरों के आख्यानों को प्रदर्शित करते थे तो उससे हिटलर बहुत प्रभावित हुआ। तो रिचर्ड वागनेर के ओपेरा के आख्यानों से, अपने शिक्षक लियोपोल्ड पॉप्स के शिक्षण से, परिवार के ऐसे वातावरण से, इन चीज़ों से हिटलर के बाल मन के ऊपर एक ऐसा प्रभाव पड़ा जो हिटलर को एक बेहद क्रूर और जिद्दी तानाशाह के रूप में हिटलर को स्थापित करने में सहायता दी। तो ये सारे तत्व थे जिन्होंने हिटलर को एक क्रूर और जिद्दी स्वभाव वाला व्यक्ति बना दिया। अपने संघर्ष के दिनों में हिटलर जब वियना में था तो उसको कई बार भूखे बेंचों पर सोना पड़ता था, खुले में ठिठुरती ठंड में सोना पड़ता था, खैराती रसोइयों में खाना पड़ता था। तो इन सब चीज़ों ने हिटलर के मन में उन्माद, व्यथा, अवसाद और उस कुंठा का जन्म दिया जो उसके व्यक्तित्व के निर्दयी शासक के रूप में उभर करके आई। हिटलर अभी Germany में अपने रोजगार के लिए प्रयास ही कर रहा था कि इसी बीच प्रथम विश्व युद्ध चालू हो गया और प्रथम विश्व युद्ध में उस समय सैनिकों की आवश्यकता थी, इसे बवेरियन रेजिमेंट में स्थान मिल गया और यह सिपाही के रूप में भर्ती हो गया। सिपाही के रूप में इसने बड़ी बहादुरी के साथ मोर्चे पर अपनी दमखम का परिचय दिया, लेकिन घायल हो गया। घायल होकर के अस्पताल में पड़ा था। इसी बीच इसको समाचार मिला कि Germany पराजित हो गया और Germany को एक ऐसे अपमानजनक संधि के ऊपर हस्ताक्षर करना पड़ा जिसको वारसाई की संधि कहते हैं, और उस संधि ने Germany को एक अपार क्षति दी। वारसाई की संधि के द्वारा जो Germany के ऊपर शर्तें थोपी गई थी उसकी वजह से Germany को एक अपार क्षति का सामना करना पड़ा, जिसमें उसकी 10% आबादी, 13% भूभाग, 75% लौह अयस्क के भंडार, 26% कोयले के भंडार उसे छीन लिए गए। यही नहीं, Germany के ऊपर 6 अरब पाउंड का जुर्माना भी लगा दिया गया। जब इन सब चीजों को हिटलर ने देखा तो हिटलर का खून खौल उठा। उसने जिद कर ली कि इन शक्तियों से हमको बदला लेना है।
और उसने प्रयास करना चालू कर दिया, German वर्कर्स पार्टी का सदस्य बन गया और आगे चल करके उसने एक अपने सपने को साकार करने के लिए दिन रात एक करके उसने Nazi Party की स्थापना की और इन शक्तियों को खुलेआम चुनौती दिया। तो इस तरह मित्रों, इन सारी परिस्थितियों ने हिटलर को एक ऐसे व्यक्ति में तब्दील कर दिया जो बेहद क्रूर और कठोर साबित हुआ। मित्रों, ये थी पूरी कहानी कैसे हिटलर को हिटलर टाइटल मिला और उसके व्यक्तित्व में इतनी क्रूरता कैसे आई। कहाँ वो पादरी बनने वाला व्यक्ति, कहाँ वो अत्यंत क्रूर मानवता का शत्रु बन गया और उसके वजह से भयानक नरसंहार हुआ, जिसको कि इतिहासकारों ने होलोकास्ट की संज्ञा दी। तो मित्रों, आपको वीडियो कैसा लगा, आप अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे, चैनल को लाइक था सब्सक्राइब भी करते रहेंगे। थैंक्स।